हेलो फ्रेंट्स एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है फ्रेंट्स जैसा कि आपको पता है रेलवे ने एंटी पीसी भरती 2019 वाले कंडिडेट के लिए लेवल 6 का रिजल्ट जारी कर दिया है और साथी फ्रेंट्स का टॉप मार्क्स भी जारी कर दिया है फ्रेंट्स एक एक करके हम सभी RRB के कटॉप मार्क्स और जो कंडिडेट डॉक्मेंट वेरिपकेशन के लिए क्वालिफाई किये हैं उनके बारे में बात करेंगे तो मैंने इस वीडियो में RRB अजमेर का ओफिशल वेबसाइट ओपन कर रखा है अब देखिए आप स्क्रॉल करके नीचे चलेंगे तो इसमें आपको रिजल्ट इन्फॉर्मेशन वाले सेक्शन में अपडेट मिल जाएगा यहाँ पर देखिए साथ नो दो हजार वाईस रिजल्ट ओफ कंडिडेट सौट लिस्टेट पोर डॉक्मेंट वेरिकेशन लेवल सिक्स अंडर सी एन नंबर एक अबलिक दो हजार उन्नीस अंटिपीसी यहाँ पर कट ओफ दिया हुआ है इधर रिजल्ट दिया हुआ है तो सबसे पहले तो कट ओफ मार्च देख लेते हैं कि जो भी लेवल 6 के कंडिडेट है उसमें केटेगरी नंबर 1 और केटेगरी नंबर 2 का क्या रहा है केटेगरी नंबर 2 में देखिए स्टेशन मास्टर वाले जो कंडिडेट हैं वो हैं तो सबसे पहले कट ओफ मार्च देख लीजिए उसके बाद रिजल्ट के बारे में बात करेंगे तो फ्रेंड्स जी रही ओफिशियल कट ओफ मार्च लिस्ट यहां से देखिए सी यह नंबर 1 औबलिक 2019 नॉन टेकनिकल पपलर केटेगरी ज तो सबसे पहले यहां पर केटेगरी नंबर एक जो कमर्शियल एप्रेंटिस हैं नॉर्थ वेस्टन रेलवे से क्या कट ओफ रहा है उपन केटेगरी में यूर का कट ओफ देखिए 95.25 काफी हाई कट ओफ यहां से रहा है एससी केटेगरी में 89.83, एस्टी में 87.45, ओबीसी में 94.91 और एडवलो एस में 92.54 रहा है इसी प्रकार एक सर्विसमेन वाले जो कंडिरेट है वो भी यूर केटेगरी में देखिए 68.47 रहा है और ओबीसी का कट ओफ 69.49 रहा है काफी हाई कट ओफ अजमेर से रहा है जो भ 69.79, एसी केटेगरी में 61.62, एस्टी में देखिए 60.97, ओबीसी में 67.71 और एडवलो एस केटेगरी में 66.27 रहा है यानि जो केटेगरी नंबर टू है उसमें ज्यादा कट ओफ नहीं रहा है बाकी अरवी भोपाल, अरवी बैंगलोर में भी लगबग इतना ही कट ओफ गया 30.35, ओबीसी में 40.81, एडवलो एस का यहां पर कोई भी कट ओफ नहीं है, अब जो अरवी अजमेर से जो कंडिडेट क्वालिफाई किये हैं, डॉक्मेंट वेरिपकेशन के लिए उनका भी लिस्ट एक बार देख लेते हैं, तो फ्रेंड्स जी रही, डॉक्मेंट वेरिप वेरिपकेशन के लिए जाना है, और जो भी रेलवे नोमिनेटिड होस्पिटल में आपका मेंडिकल करवाएगा, वहाँ पर आपका मेंडिकल होगा, डॉक्मेंट वेरिपकेशन के बाद में, उसके लिए आपको 24 रुपे का मेंडिकल का फीज देना होगा, और 3-4 दिन को आपको रहने खाने पीने की वेवस्ता लेकर जाना है, साथ ही फ्रेंस डॉकमेंट वेरिपकेशन पर जब आप जाते हैं, डीवी के अनुसार, तो आपके औरिजिनल जो भी डॉकमेंट से हैं, उनका एक सेट आपको लेकर जाना है, बाकि आप इसमें पढ़ लीजेगा, वो काफी कंडी रेट है, यहां से 560 कंडी रेट को सॉट लिस्ट किया है, तो फ्रेंस अभी के लिए इतना ही है, जैसे ही आपका डॉकमेंट वेरिपकेशन का सेडियू लाएगा, मैं आपको वीडियो के मायद्धम से अपडेट कर दूँगा, वीडियो देखने के लिए यहां मैंट एलाओ कर देखनी आपकेशन से बोएगी रवगाओें के लिए पते हैंटा अपकेशन के ही लिए लाएगवां में waिक इतना तरव भी भी पते, लिम्लिए वगार होश कर देखने कैना ही है, व्लिए कर देखताव कर द inteligडे हैं, व्लिए कर वीद वीकमें से पत